Assalamu alaikum everyone कैसे हैं आप वेलकुम टू माय चैनल आप तेख रहे है नैच्रल ब्यूटी विद नेचर और आज आपको मैं कुईक सीरम बनाना सिखाऊंगी उसके लिए आपको चाहिए ग्लैसरीन जोजबा आयल एंड उसके साथ है औरिंज पील माल्टे के चिलके और दो अदद लेमन आपने साबत रखने है इसके चिलके नहीं उतारने इसी तरह रखना है अब आपने करना क्या है जो है माल्टे के चिलके दो और ले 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 लेके आपने इस तरीके से बॉइल करना है कि इसका एक्स्रेक्ट निकल आए तो जब यह ऐसे हो जाए तो इसके अंदर आपन यह इसका एक्स्ट्रेक निकल आया है यह लेमन और और ओर इंज पील डाले थे हमने इस तरह अधर जब इसका एक्स्ट्रेक तो आपने कैसे करना है इसका एक बड़ी आपको स्पून चाहिए होगी यह दिखिए यह आपने तो अपने दो आपने ये वली पूंग यह आपने दो हिस्से और लेमन एक्सटेक्ट के डालने हैं अब आपने इसके अंदर ग्लेसरीन एड़ करनी है और आपने जैसे दो जो है टेबल स्पून एड़ किये थे तो ये एक छोटी वाली करनी है अगर आपके पास साइज हो ठी अब लेमन लेमन आपने ग्लैसरीन आइट करना ही ले ऑड़र्गेस। जोजुवाओं स्चाहँ एक रेक्सट्रेक हडा हैंixa टी स्पूनस कोई बस ये तीनों चीजें आपने मीक्स करना है, लें अच्छे से इसको मीक्स करकें। रात को डॉ jejत्रों की मददसे इस्ट्यार के मददसे बुद्न सैफेंड़ फेस बजा आइए। आपकी स्किन को पिग्मेंटेशन भी दूर करेगा और मॉस्चराइज रखेगा स्किन को ग्लो देगा एक बहुत ही अच्छा सा सीरम यह आपका त्यार है घर पे और चीजें भी वह हैं जो आपके पास हैं जोजुबा ओयल आप यह हीमानी वालों का है अच्छा ओयल है तो औ अच्छा यह वाइटनिंग सीरम त्यार है घर पे वीडियो अच्छी लगी लाइफ शेयर चैनल सब्सक्राइब करना न भूलिएगा दौाओं में याद रखिएगा टेक केर अलाफेज